नमस्कार, आज हम कक्षा 12 के इतिहास विषय का जो चैप्टर 8 है, किसान, ज़मींदार और राज्य की चर्चा कर रहे हैं। इसमें हम कृषि समाज और मुगल साम्राज्य के बारे में पढ़ रहे हैं। आइए दोस्तों, आज 16वीं 17वीं शताब्दी के हिंदुस्तान का दौरा करते हैं और जानने का प्रयास करते हैं कि उस समय पिचासी प्रतिशत लोग जो गाँवों में निवास करते थे, जिनका मुख्य व्यवसाय कृषि था, जिसे विदेशी ताकतों ने प्रभावित किया। आज इस कक्षा में हम निम्न बिंदुओं पर चर्चा करेंगे। उनमें मुख्यतः पहला पॉइंट हम पढ़ेंगे कृषि इतिहास को समझने में उपयुक्त स्रोत। द्वितीय पॉइंट है किसानों के प्रकार और ज़मीन के बारे में। तीसरा हम पढ़ेंगे सिंचाई और तकनीकी का प्रयोग। चौथा फसलों की भरमार। पांचवा जंगल और कबीले। आइए शुरू करते हैं पहला पॉइंट ऐतिहासिक स्रोत। इसमें हम अबुल फजल की आईने अकबरी की चर्चा करेंगे। बादशाह अकबर के दरबारी में रहने वाले अबुल फजल ने पंद्रह सौ अट्ठानवे में पांच संशोधनों के बाद इसे पूरा किया। अकबरनामा की तीसरी जिल्द आईने अकबरी कहलाती है। आईने अकबरी में शाही नियम कानूनों का संकलन किया गया और वो साम्राज्य के एक राजपत्र की सूरत में उन्हें प्रकाशित किया जाता था। जिस प्रकार हम अभी गजट को नोटिफाई करते हैं, उसी प्रकार आइन में खेती के नियमित जुताई की तसल्ली का ब्यौरा दिया जाता था। साथ ही ये देखा जाता था कि राज्य के नुमाइंदे कर की उगाही ठीक प्रकार से कर रहे हैं या नहीं कर रहे, वह राज्य व जमींदारों के कैसे रिश्ते हैं, उनके नियमन के लिए राज्य फिर क्या व्यवस्था करता था, इसका लेखा जोखा अंकित था। सत्रहवीं सदी में मारवाड़ में लिखी गई एक किताब राजपूतों की चर्चा किसानों के रूप में करती है। मुख्यतः खेती का कार्य एक निम्न जाति वर्ग को ही करना होता था, लेकिन इस किताब में यह बताया गया कि उस समय जाट भी किसान का कार्य करते थे, लेकिन जाति व्यवस्था में उनका स्थान राजपूतों के मुकाबले नीचे था। इसी के साथ रहट जल प्रणाली का उल्लेख बाबर की तुर्की में लिखी हुई अपनी आत्मकथा बाबरनामा में किया गया है। रहट जल प्रणाली, उस समय हमारे पास विद्युत का प्रबंधन नहीं था, तो क्या करते थे कि किसान या तो एक जो आप झूला झूलते हैं पार्क में, वो पूरा राउंड शेप होता है, जहाँ पर आप झूले में बैठते हैं उस जगह पर वो बाल्टी या मटका लगा देते थे और उसको कुएं के अंदर जाने देते थे। पशुओं की सहायता से उसको रोटेट करते थे, तो उसके अंदर जैसे ही वो कुएं के अंदर जाता था तो उसमें पानी भर के ऊपर आकर के एक नाले में उसको इकट्ठा करके खेतों में सिंचाई के काम किया जाता था। तो यह रहट जल प्रणाली थी। इसके अलावा चड़स भी किसान यूज करते थे चमड़े का एक बड़ा थैला होता था जिसको पशुओं की सहायता से उसको कुएं के अंदर भेजा जाता था, क्योंकि उस समय कुएं ओपन वेल होते थे, मतलब आज की तरह समर्सिबल नहीं होता था। उसके अंदर जाने के बाद में जैसे उसमें पानी भर के वापस आता था तो उसको एक जगह होद बना दिया जाता था, उसमें उसको डालने के बाद में किसान उसको खेतों तक ले जाता था। इस प्रकार यह रहट जल प्रणाली कार्य करती है। इसके पीछे उद्देश्य ये होता था कि मजबूत जो सत्ताधारी वर्ग था वो चाहता था कि सामाजिक मेल जोल बनाकर रखा जाए साम्राज्य में, मतलब बगावत और स्वायत्तता जैसी कोई घटनाएं ना हो। यह स्रोत साथ में हमें यह भी जानकारी देते हैं कि किसान राज्य को किस नज़रिए से देखते थे और राज्य उनसे कैसे न्याय की उम्मीद करता था। तो इस प्रकार हम ऐतिहासिक स्रोत से उस समय की किसानों की स्थिति से अवगत होते हैं। आइए हम द्वितीय पॉइंट पे चर्चा करते हैं, किसान और जमीन। मुख्यतः मुगल काल में किसानों के लिए रैयत, आसामी, मुजरियान, खुदकाश्त और पाईकास्त जैसे शब्दों का चयन किया जाता था। यहाँ पर हम मुख्यतः दो चीज़ों पर विशेष फोकस डालेंगे, खुदकाश्त और पाईकाश्त। खुदकाश्त वो किसान होते थे जो उसी गांव में रहते थे जहां जिनकी ज़मीन थी। दूसरा पाईकाश्त होते थे, वो खेतीहर मजदूर होते थे जो खेती करने के लिए दूसरे गांव में जाते थे, मतलब ठेके पर खेती करने आते थे। ज़्यादातर किसान जो होते थे वो पाईकाश्त बनने के इच्छुक थे। उसके पीछे का कारण यह है क्योंकि करों की जो शर्त है दूसरे गांव में बेहतर मिल जाती थी। इसका सीधा साधा अर्थ यह है कि अलग-अलग गांव के अंदर करों की दर अलग-अलग होती थी, तो किसानों को अगर ऐसा लगता था कि दूसरे गांव में हमसे कम राजस्व लिया जाएगा तो किसान अपना फायदा देख करके दूसरे गांव में खेती करने चला जाता था। इसके अलावा द्वितीय जो कारण है इसका कि अकाल, भुखमरी और आर्थिक परेशानी से मुक्ति हेतु भी किसान दूसरे गांव में पलायन कर जाता था। उस समय जो ज़मीन है वो खेती मिल्कियत के सिद्धांत पर आधारित थी। या मिल्कियत का सिद्धांत को समझेंगे तो किसान ज़मीन को उसी तरह खरीद और बेच सकता था जैसे दूसरी संपत्ति मालिकों को। और एक बात और नोटिस की गई है वहाँ पर कि जो उस समय पक्की मेड़बंदी तो होती नहीं थी, तो किसान अपनी ज़मीन का कैसे माप करे, इसलिए उसकी सीमाओं पर कभी-कभी मिट्टी के और कांटों के या ईंटों के निशान लगा दिए जाते थे, उसे हदबंदी कहते हैं। इस प्रकार ये ज़मीन का उन्होंने अपने निशान करके अपना क्षेत्र निर्धारित करते थे। तीसरा पॉइंट हम इसमें करते हैं सिंचाई और तकनीकी। देखिए उस समय आपको पता है कि ज़मीन बहुतायत थी, प्रचुर मात्रा में ज़मीन थी, मजदूर भी काफ़ी थे और किसानों की मोबिलिटी भी थी, मतलब गतिशील थे, किसान एक जगह से दूसरी जगह भी जाते थे। तो इसके एक ही फायदा हुआ, इससे खेती का विस्तार हुआ। ज़्यादातर जो बारिश का इलाका था, मतलब जहाँ पानी की प्रचुरता थी, वहाँ पर चावल जैसी फसलों को बोया जाता था। यह माना जाता है कि 40 इंच अगर वर्षा है वार्षिक तो वहाँ चावल बोया जाता था।
और जो कम बारिश वाले इलाके थे वहाँ पर गेहूँ और ज्वार जैसी फसलें बोई जाती थी। आज की तरह ही खेती उस समय भी मानसून पर निर्भर थी, यानी कि अतिरिक्त पानी के लिए उनको कृत्रिम उपायों की ज़रूरत थी। लेकिन एक बहुत अच्छी पहल थी कि उस समय किसान को सिंचाई के लिए राजकीय सहायता भी मिलती थी। इसका एक उदाहरण बताया गया है कि शाहजहाँ के शासन में पंजाब की जो शाह नहर है वो इसीलिए बनवाई गई थी। दूसरा, हम आगे चर्चा करते हैं कि जो तकनीकी का उपयोग किया जाता था खेतों में वो पूर्णतः पशुओं बल पर आधारित थी, यानी उसमें पशुओं का उपयोग किया जाता था। उसमें क्या किया जाता था कि जो खेत में किसान हल चलाता था वो हल में क्या होता था, लकड़ी का बना होता था और उसके नीचे के हिस्से में एक लोहे का फाल बना होता था, मतलब चपटा लोहा लगाया जाता था और उससे हल चलाया जाता था। तो मिट्टी क्या होती थी कि मिट्टी जोतती जाती थी। उसका एक फ़ायदा ये होता था कि मिट्टी ज़्यादा गहरी नहीं जोतती थी। और उस समय इसके पीछे भी एक वैज्ञानिक तथ्य यह होता है कि किसान खेती को हार्वेस्ट कर लेता है, हार्वेस्ट के बाद में खेत को खुला छोड़ देता है। तो खुला छोड़ने के बाद में जब सूर्य की किरणें उस पर सीधी गिरती हैं तो जो खेत में बचा हुआ पानी है वो वेपोराइज हो जाता है, वाष्पोत्सर्जन होकर के वो उड़ जाता है। उससे उसके अंदर क्या होता है कि खेत में पानी की कमी हो जाती है। लेकिन जैसे ही किसान हल चलाता है तो उसकी जो केस नली है, मतलब जो पानी को ऊपरी सतह पर लाती है, वो टूट जाती है, इसलिए खेत में नमी बनी रहती है। इसके साथ ही जो बीज है उसको छिड़क कर बोने के साथ साथ एक बरमे का एक कीप नुमा होता है, जो आप जैसे किसी में जैसे ऑयल डालते थे पहले कोई छोटे डिब्बे में, तो एक कोण आकार का कीप बना दिया जाता था, उसके नीचे लोहे की नली होती थी और उसको पशुओं के साथ बांध दिया जाता था हल के पीछे और उसमें अनाज डाला जाता था। तो जैसे जैसे खेत में चलता हल चलाता चलता है तो वो नीचे गिरते जाते हैं। इसके साथ उसमें छिड़क कर बोने का भी प्रचलन था। इसके अलावा जो लकड़ी के मूठ वाले लोहे के पतले धार से मिट्टी की गुड़ाई और निराई की जाती थी, मतलब एक रेक्टेंगुलर शेप में एक हैवी लकड़ी का टुकड़ा होता था जिसपे किसान खुद खड़ा हो जाता था और पशुओं की सहायता से उसे खींचते थे। तो मिट्टी में अगर मोटे टुकड़े हो जाएंगे तो वो क्या करते थे, वो टूट जाते थे और बिल्कुल उसकी सतह बिल्कुल प्लेन हो जाती थी, इसलिए इसका उपयोग करते थे। आइए आगे चलते हैं हम फसलों की भरमार। खरीफ की फसल और रबी की फसल, दो फसलें होती थी वहाँ पर। जब पतझड़ ऋतु होती तो खरीफ की फसल होती थी और जब रबी की फसल होती है सर्दियों में तो बसंत ऋतु में, तो उस समय जहाँ पानी आसानी से उपलब्ध हो जाता था तो वहाँ साल में एक से मतलब तीन तरह की फसल भी आप ले सकते थे। मुख्यतः दो ही फसल एक साल में ली जाती थी।
मुगल प्रांत आगरा में ऐसा पाया गया कि लगभग 39 किस्म की फसलें बोई जाती थी। इसी के साथ दिल्ली प्रांत में तियालीस फसलों का जिक्र किया गया है, यह आईने अकबरी में उल्लिखित है। और बंगाल में चावल की एक अकेले एकमात्र चावल की 40 किस्में पाई गई हैं। अब वहाँ पर एक वर्ड आता है जिनसे कामिल, यानी इससे मैं ये कहना चाहता हूँ आपको कि उस समय खेती केवल पेट भरने तक सीमित नहीं रही, अब खेती का वाणिज्यकरण हो गया। वाणिज्यकरण का मतलब ये हो गया कि अब खेती को पैसे कमाने के लिए भी कैश क्रॉप भी होने लगे, जैसे कपास, गन्ना, तिलहन और दलहन। इन फसलों को किसान क्या करता था कि अब निर्यात भी करने लगा और उससे पैसा भी आने लगा। तो ये जो कैश क्रॉप है इनके लिए एक पर्टिकुलर वर्ड का चयन किया गया जिनसे कामिल शब्द प्रयुक्त किया जाता था, इनसे उसको ज़्यादा कर प्राप्त होता था। इसलिए व्यापार और मुद्रा, जो मुद्रा और बाजार है वो गाँव में घुस गए और गाँवों का विकास होने लगा और गांव सीधे किससे कनेक्ट हो गए, अब शहरों से कनेक्ट हो गए। कृषि उत्पादन में विविध तरीकों का उपयोग किया, वैज्ञानिक तकनीकों का उपयोग किया और उसका नतीजा यह रहा कि 1600 और 1700 ईस्वी में भयंकर भूखमरी और महामारी के बावजूद भारत की आबादी 5 करोड़ बढ़ गई। इसमें फसलों में हम जिक्र करते हैं तो कुछ फसलें जो बाहर से आए, जो आक्रमणकारी, वो अपने साथ भी लाए और कुछ जो यात्री थे जो भारत भ्रमण करने आते थे, तो उसी में हम एक चर्चा करते हैं मक्का की, जिसको कॉर्न कहते हैं। भारत में जो मक्का, इसका ये ओरिजिन नहीं है, ये अफ्रीका और स्पेन के रास्ते भारत में आई। आगे हम चर्चा करते हैं जंगल और कबीले की। आपको ये जानकर खुशी होगी कि आज हमारा जो वन का रेशो है वो 25% के आसपास है, जबकि पर्यावरण मंत्रालय ये चाहता है कि लगभग 33% भाग वनों का होना चाहिए ताकि हमारे जो इकोसिस्टम है वो ठीक रहे। लेकिन उस समय ग्रामीण भारत में 40% हिस्सा था जो जंगलों से घिरा हुआ था। जंगल में रहने वाले लोगों का गुजारा भत्ता जंगल के जो प्रोडक्ट हैं या शिकार से या स्थानांतरित खेती, जिसे झूम खेती भी कहते हैं, इससे करते हैं, इसलिए उन्हें जंगली कहा जाता था। यहाँ एक जगह जिक्र किया गया है कि जंगली का मतलब वो असभ्य नहीं थे, जंगली का मतलब यह है कि वो जंगल के उत्पाद पर निर्भर थे, वो शिकार करते थे और स्थानांतरित खेती से अपना जीविकोपार्जन करते थे। वहाँ जो जंगलों में रहने वाले आदिवासी, विशेषकर भीलों के बारे में बता रहा हूँ कि वो मौसम के अनुसार कार्य करते थे। वो बसंत ऋतु में जंगल के उत्पाद को इकट्ठा करते थे, गर्मियों में मछली पकड़ते थे और मानसून में वो खेती करते थे। इसके साथ ही वो जो सर्द ऋतु थी उसमें वो शिकार का कार्य करते थे। जंगलों का महत्व, जंगल एक बड़ा उलटफेर करने वाला इलाका था। उसका कारण यह था कि अगर राज्य पर कोई आक्रमणकारी आते थे तो राज्य उनका जब पीछा करते थे तो वो जंगल में छुप जाते थे। मतलब बदमाशों को शरण देने वाला एक अड्डा बन गया, इसे मवास कहा गया।
अब राज्य को जंगल भी कुछ उपहार में देते थे, मतलब जंगल वासियों के द्वारा राज्य को जो उपहार दिया जाता था उसे पेशकश कहते थे। और उस समय का सबसे बड़ा पेशकश था हाथी, क्योंकि राज्य को हाथियों की जरूरत होती थी और वो कहाँ से लेते थे? जंगल में। बाबर ने तो यहाँ तक जिक्र कहा कि जंगल एक ऐसा रक्षा कवच था जिसके पीछे परगना के लोग कई विद्रोही हो जाते थे और कर अदा करने से मुकर जाते थे, क्योंकि उनको ढूंढ पाना संभव नहीं था। अब वहाँ के जो जंगल में जो लोग रहते थे उनको आदिवासी थे, वो शिक्षित नहीं थे, तो उनको वो समूह के रूप में रहते थे, इसलिए उन्हें कबीला कहते थे। ये क्या करते थे? स्थानांतरित कृषि करते थे, यानी इसको स्लैश और बर्न फार्मिंग भी कहते हैं। ये एक प्रकार का प्रिमिटिव टाइप का है, मतलब पुराने ज़माने की खेती है। इसमें क्या किया जाता है, सबसे पहले जंगल में जा कर के खेतों को और जो छोटी वनस्पति है उसको काट करके जला देते हैं। जलाने से जो राख बनती है उसमें पोटास की प्रचुरता होती है कि जो एक फर्टिलाइजर का कार्य करता है, और उस साफ की गई भूमि को पुराने उपकरण जैसे लकड़ी के हलों से जुताई करके उसमें बीज बो देते हैं। और ये प्रोसेस जब तक चलता रहता है जब तक मिट्टी की उर्वरकता बनी रहती है। जब मिट्टी की उर्वरकता कम हो जाती है तो ये लोग किसी दूसरे स्थान पर जाकर के सेम प्रक्रिया अपनाते हैं। और यह जो कृषि करते हैं ये उष्ण कटिबंधीय क्षेत्रों में करते हैं। इसके पीछे कारण ये होता है कि उष्ण कटिबंधीय जो इलाका है उसमें जो जंगली वनस्पति हैं वो तेज़ी से बढ़ती हैं। वैसे तो इस कृषि का की जो प्रोडक्टिविटी है, उत्पादक ना, वो इतना ज़्यादा नहीं है, लेकिन जो लोग उर्वरक और कृषि का जुगाड़ नहीं कर पाते, वो मशीन खरीदने में सक्षम नहीं है, वो प्राय इस विधि का उपयोग करते हैं। तो ये हो गई आपकी स्थानांतरित कृषि। अगला है जंगलों में घुसपैठ। उसमें हम पहला बिंदु करेंगे शिकार। शिकार का मतलब यह नहीं है कि उस समय मुगल बादशाह जंगल में गया, वो अपने मनोरंजन के लिए केवल शिकार करके आ गया, यहाँ तक नहीं था। शिकार के माध्यम से राजा भेष बदल करके अपनी प्रजा से मिलने जाता था दूर दूर तक, और लोगों की शिकायत सुनता था और वहाँ उनका वो निपटारा करता था व्यक्तिगत रूप से। और इसको उन्होंने कई जो मुगल दरबार के चित्रकार हैं उन्होंने भी इसको जो चित्रों में सद्भावनापूर्ण शासन के रूप में दर्शाया। तो इस प्रकार जो शिकार से वो राजा अपनी प्रजा से प्रत्यक्ष रूप से जुड़ा होता था। इसके बाद में हम वाणिज्यिक खेती। वाणिज्यिक खेती क्या होती है कि जंगल के जो उत्पाद हैं, शहद हुआ, मधुमोम, लाख की मांग बढ़ी। जब मांग बढ़ी, मांग बढ़ने के पीछे कारण यह था कि समुद्र पार भी इसका निर्यात होने लगा, जाने लगा। कुछ कबीले जैसे पंजाब का लोहानी कबीला है, उसने तो भारत और अफगानिस्तान के बीच भी जमीन का व्यापार शुरू कर दिया।
तो इस प्रकार खेती अब वाणिज्य रूप ले ली, यानी खेती अब पेट भरने तक सीमित नहीं रही। सामाजिक बदलाव तीसरा, अब जो जंगलों में रहने वाले जो कबीले हैं उनके समाज में क्या प्रभाव पड़ा। मुख्यतः जो कबीले हैं उनका एक मुखिया होता था जिसे सरदार कहते थे। अब वो सरदार हैं वो जमींदार भी बन गए और राजा भी बन गए। वो अपने भाई बंधुओं या अपने खानदान से ही अपनी सेना तैयार कर लेते थे। इसके साथ ही उनमें राजनीतिक बदलाव हुआ कि अभी तक जो वो कबीलाई व्यवस्था में रहते थे, यानी बाहरी लोगों के संपर्क में नहीं थे, अब वो राजा बन गए तो पड़ोसी राज्य पर आक्रमण भी करने लगे, तो वो राजतांत्रिक प्रणाली की तरफ बढ़ने लगे। सांस्कृतिक बदलाव, खेतीय समुदायों का अब इस्लाम की तरफ झुकाव हुआ। उसका कारण यह था कि जो मुस्लिम संत थे जिन्हें पीर कहा गया, वो उनकी तरफ जाकर के अपने उपदेश देने लगे। असम में अहोम राजाओं के जो पायक थे, जो जमीन के बदले सैनिक सेवा देते थे, सोलहवीं सत्रहवीं शताब्दी में कोच राजाओं ने पड़ोसी कबीलों के साथ भी युद्ध प्रारंभ किया। आइए हम जानते हैं कि अहोम वंश क्या था। अहोम लोग असम के ताई जाति के वंशज थे और चुकाफा और उसके अनुयायियों ने असम में अहोम वंश की स्थापना की। ये जो हुआ प्रथम एंग्लो बर्मा युद्ध जीतने के बाद हुआ, क्योंकि ब्रिटिश लोगों ने अहोम के राजाओं के साथ उस समय यांडूब की संधि की और उस पर अपना नियंत्रित स्थापित किया। जो प्रथम एंग्लो बर्मा युद्ध था वो ब्रिटिश कालीन जो शासन था उसमें सबसे लंबा चलने वाला युद्ध था। इसके साथ ही पाइक प्रणाली की जहाँ तक हम चर्चा करते हैं कि जो अहोम था वो व्यक्तियों को अनिवार्य श्रम सेवा के रूप में रैंक और फाइल बनाने के लिए नॉमिनेट किया जाता था। इसमें 16 से 50 वर्ष की आयु के प्रत्येक वयस्क पुरुष को राज्य सेवा के लिए पाइक के रूप में पंजीकृत किया गया था और यह व्यवस्था आम लोगों में मित्रता और एकता बढ़ाती थी। अवध के मैदानी इलाकों और पहाड़ी कबीलों के बीच व्यापार भी शुरू हुआ, ऐसा अबुल फजल ने बताया गया। उस समय क्या आयात होता था? एक तो सुरागाई, जिसको याक कहते थे, उसका आयात किया जाता था। साथ ही चूक एक लिक्विड मिश्रण था जिसमें संतरे के रस को और नींबू के रस को मिलाकर के उबाल करके एक अम्ल बनाया जाता था जो कि चूक कहलाता था। इसके साथ जो मजीठ है, एक वनस्पति है, उसकी जड़ें बहुत दूर दूर तक होती हैं, इसकी जड़ों से लाल रंग बनाया जाता था। और एक मर्लिन जो कि उत्तरी ध्रुव पर पाया जाने वाला बाज जैसी किस्म का एक पक्षी था, इनका मुख्यतः क्या किया जाता था, आयात किया जाता था। क्योंकि व्यापार जब भी चलता है आयात और निर्यात दोनों से, तो जो निर्यात में मुख्यतः कहरुबा का निर्यात किया जाता था। कहरुबा एक प्लांट प्रोडक्ट है जिसमें प्लांट में जैसे दूध निकलता है जिसको रेजिन कहते थे, और वो इकट्ठा होकर के पत्थर की चट्टान जैसे जम जाता है, लेकिन वो ट्रांसपेरेंट होता है, उसमें जो बटरफ्लाई हुआ, वो चींटी हुआ, उसके बीच में आने के बाद में वो बाहर से ट्रांसपेरेंट उसकी आकृति दिखाई देती है और ये मुख्यतः आभूषण बनाने का काम किया जाता है। इसके साथ नमक, हींग, शीशे और मिट्टी के बर्तन भी आयात किए जाते थे। आज की इस कक्षा में हमने यह जानने का प्रयास किया कि किस प्रकार ऐतिहासिक स्रोत हमारे अतीत से हमें रूबरू करवाते हैं। साथ ही सोलहवीं और सत्रहवीं सदी में जंगलवासियों की ज़िंदगी किस तरह बदल गई तथा कृषि में तकनीकी प्रयोग किस प्रकार उत्पादन क्षमता बढ़ाते हैं और अंत में कृषि पेट भरने तक सीमित न रहकर व्यापारिक मुनाफे का सौदा भी बनने लगी। उम्मीद है कि आज की इस कक्षा से आपका ज्ञानवर्धन हुआ होगा। धन्यवाद।